आज मैं आपको काली मेच चिकन तंदूरी चिकन लिया हुआ है जो तीन से चालों के लिए सफिसेंट होता है और इसको हम मैइनेट करेंगे मैइनेट करने के लिए हमें सबसे पहले दही नमक और काली मेचे हम सबसे पहले रही को जे टे में को हिराव लेते हैं नमक एक सीagenल सेधों हम पिलाए लेते हैं अब अपने टेस्क के हसाब से दिलिए सकते हैं फिर हम काली मेच हम दो चमचराओं लिए हमने अब हम इसे कर लेते हैं अब कर लिए हैं कर दो अब अब सब कुछ अपने इंग्रेडिन्स से आप अच्छे से मिला लिये हैं अब हमें इसको फ्रेज में रखना है जो अच्छा रहता है अब अगर आप 6 घंटे के लिए तो ज्यादा अच्छा टेस्ट देगा मगर आप यह नहीं रख सकते हैं जाए कंटी के तो आप मैंने निटे चिकन को बाहर निकालते हैं मैंने एक हार्डीटाइब कुकर दिया है जिसमें तंदोरी बनाने के स्टाइल है मेरी यह तेल लाग लिया है तेल तेल लाग लिए है अब हम इसके लिए दस बहुत ही सिंपल तरीका है इसको बनाने का हमें सिर्फ इतना करना है मैंने कुछ चिली जिली है 10-12 चिली इसमें हमें सिर्फ कट करना है उनको जिससे हम जब इस और फ्राइट करने डालेंगे तो फटे नहीं अब यह पुड़ा ओल गरम हो जाए मुझे अब मैंने इसको फुल गेस पर रखा हुआ है जिससे पर फाप बनने से वह अंदर सॉफ्ट भी होता रहा है और फ्राइट भी होता रहा है अब हम इसको 10-15 मिट ऐसे ही छोड़ देते हैं बट पीच में हम इसको तर्न करते रहेंगे अब हमारा देल गरम हो गया है मैंने यह 10-12 मेर्चिया ली है हमें कुछ नी करना है इस मेर्चियों को डालना है अब इसमें पूरा सब्स्राइब होना देना है और पर हमको अपने अपने मैरीने टेक पिकल इसमें डाल देना है क्षक्ञ स्थराइब हो था एक नुच जगा है अब लोग जया है अब लोग, अच्टन, प्रेख वीधन, और दे प्रेख धाई प्रेख पॉराइब को पार रहा है बाल लोग, अभर हमोड़ देखते ह। अफर लाप नगे लींडे लीज़ लीज़ अबल्डरी म्हादि लीज़ अबल्डरी लीज़ के लीज़ के लीज़ के लीज़ देखा है कि अब हमको इसको थोड़ी देशा होगा अभी हम एसे फ्राइट करेंगे फिर हम देखेंगे कितना अची से फ्राइट होगे, फिर मैं आपको पताती हूं और आप मैंने इसको फुल देबसे तुनियां के रखा हुगा है यह करेधीर दीरे फ्राइट होगा इसको 10 पना मिट्ट हमें ऐसे ही फुल ज़िए पे मैंने इसको उपसे ठग दिया है जिसके उसे फप बनने से वह अंद्र सॉफ्ट भी होता गाए और फ्राइब भी होता र बट पीछ में हम इसको तर करते रहेंगे अब हम इसको पंगाम ने करीब हो चुके हैं इसको श्टेकर के लिख लेदें देखें इसमें पूरा पानी सूप चुका है यह ड्राय हो चुका है मलाई सी जब गई इसे और यह तंदूरी फ्राइड दिखने लगा है अपना चिकन दिखें मैं दिखाते हूं आपको लिटल लिटल से ब्राउन हो रहे है यह दिखें यह ब्राउन हो गया है यह फ्राइड हो गया अब हमें इसको खोड़ा और पेस्ट परेना है तो हमें इसे थोड़ा सा आप घी डाले है मैंने बहुत कम डाला है आप ज़्याद भी डाल सकते हैं यह उतना ही ज़्यादा फ्लेवरेस हो जाएगा उतना ही ज़्यादा टेस्टी दिखाएगा यह देखें आप पारें सुख चुका है यह अच्छे दिख पूली तरह से पूरी तरीके से पंदूरी हो चुका है यह अच्छा और अब हम इसको थोड़ा और प्राइड करेंगे अच्छे करें आप है यह दीक है मारा तंदूरी बन चुका है चिकन हमना गैस बन करते हो अब इसको बाहर निकार लेकते हैं कर दो कर दो